हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएँ।
Jyotish Ratan Kendra चैनल पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आपको एक बार फिर प्यार भरा नमस्कार। तो प्रिय साथियों, जो आप हमारे प्रिय दर्शक गण हैं, जो हमारे इस चैनल को और चैनल पर जो हमारे वीडियोज़ आते हैं Jyotish Ratan Kendra पर, उनको व्यू करते हैं, तो हमारी यही इच्छा रहती है, कोशिश भी रहती है कि अपने जो व्यूअर्स हैं, हमारे जो दर्शकगण हैं, उन तक हम ऐसी जानकारी पहुंचाएं जिससे उनका सीधा-सीधा उनको उसका लाभ प्राप्त हो। और ये जो चर्चा है आज जो हम कर रहे हैं, ये आपके मासिक राशिफल को लेकर के चर्चा है साथियों, जो कि जुलाई 2023 से संबंधित है। मंथली राशिफल जुलाई 2023 ये भी कह सकते हैं। और इसके पीछे हमारा उद्देश्य ये रहता है कि भाई लेकर के मेष से लेकर मीन लगन राशि तक के जो जातक हैं, क्योंकि जो भी जीवन में हमको वो रिजल्ट्स मिलते हैं, अच्छे हैं बुरे हैं, वो सब इन ग्रहों के ही आधार पर मिलते हैं। जैसी ग्रहों की स्थिति होगी वैसे ही रिजल्ट्स हमको मिल जाएंगे। ग्रहों की स्थिति खराब होगी खराब रिजल्ट्स मिलेंगे, अच्छी होगी अच्छी मिलेंगे। जिस घर में भी बारह घरों में से जिस घर में भी कोई दोष लग गया है इन ग्रहों के कारण, वहाँ से संबंधित अशुभ परिणाम प्राप्त होंगे। और कहीं अगर कुछ ग्रहों ने बैठ करके कोई अच्छा राजयोग का निर्माण करा है, कोई शुभ मतलब स्थिति बन रही है अच्छी, तो फिर जो है उस घर से संबंधित अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। तो इसीलिए हम ये समझते हैं कि ये जो ग्रहों की स्थिति है, ये आपको भी इसकी जानकारी होना थोड़ा-थोड़ा आवश्यक ज़रूर है। और इसीलिए हम आपकी सुविधा के लिए अपने पीछे आप देख रहे होंगे, मेरे पीछे ठीक स्क्रीन पर चार्ट डिस्प्ले कराया हुआ है। ये जो चार्ट डिस्प्ले कराया हुआ है ये आपकी ही सुविधा के लिए है, ताकि आप भी देख सकें कि कौन से घर में कौन सा ग्रह बैठा हुआ है। ये ग्रहों की स्थिति को बहुत स्पष्ट रूप से दर्शाया गया है इस चार्ट में। लेकिन इसके अतिरिक्त कुछ ऐसे भी ग्रह हैं जो इस जुलाई 2023 में अपना राशि का परिवर्तन भी करने जा रहे हैं, तो हम उनके विषय में भी साथ ही बाकी ग्रहों की भी स्थिति से आपको अवगत कराएंगे। और ये जो आज हम चर्चा कर रहे हैं, आप जो वृश्चिक लगन राशि के जातक हैं, यानी स्कॉर्पियो असेंडेंट बेस्ड जो पर्सन्स हैं, उनके विषय में बात करेंगे। और ये भी आप जानते ही हैं कि जब भी हम माथे, मंथली मासिक राशिफल की बात करते हैं या वार्षिक राशिफल को लेकर के आते हैं या लव राशिफल को लेकर के आते हैं, तो हम ये जो भी हमारा कार्यक्रम होता है लगन राशि बेस्ड होता है।
तो ये भी आज भी हम लगन राशि पर ही आधारित चर्चा कर रहे हैं। तो अभी जो हम आपके साथ चर्चा करेंगे, जो वृश्चिक लगन राशि के हमारे मित्र हैं उनके विषय में बात करेंगे, यानी कि जिनका स्कॉर्पियो असेंडेंट बनता है, स्कॉर्पियो असेंडेंट बेस्ड जो पर्सन्स हैं उनके विषय में बताएंगे, जानकारी देंगे कि भाई जुलाई 2023 में जो ग्रहों की स्थिति है जो रहेगी, उसके आधार पर आपको भिन्न भिन्न क्षेत्रों में किस किस प्रकार के रिजल्ट्स मिलने की पॉसिबिलिटीज़ ज़्यादा हैं। और जहाँ पर कुछ निगेटिविटी आप सुनते हैं रिजल्ट्स में कि भाई यहाँ कुछ नेगेटिव रिजल्ट्स मिलने की संभावना है, तो वो सुन करके आपको परेशान बिल्कुल नहीं होना है, ना ही हमारा ऐसी कोई इंटेंशन है। हम तो ग्रहों के आधार पर जो ग्रहों की ओर से संकेत मिल रहे हैं उसी आधार पर ही आपको सीधे सीधे अपनी तरफ से डिलीवर कर रहे हैं। और इसी वजह से हम अंत में उपाय भी देते हैं, ये भी आप जानते हैं, और बहुत सरल और आसान उपाय देते हैं। उनको आप अगर शिद्दत और श्रद्धा के साथ करते हैं तो समस्याएं आपकी दूर हो जाएंगी। यही एक तरीका है उपाय करने का। तो अब आपके सम्मुख पहले तो हम ग्रहों से संबंधित जानकारी ला रहे हैं। तो सबसे पहले तो देखिए चार्ट देख सकते हैं आप अपना। चार्ट में जो है जहाँ पर सात नंबर लिखा है, ये तुला राशि कहलाती है, द्वादश भाव है और वहाँ पर केतु बैठे हैं। केतु की अपनी मित्र राशि है ये, क्योंकि ये शुक्र का घर है, शुक्र की राशि है, तो शुक्र केतु के मित्र हैं। तो केतु यहाँ वैसे भी काफ़ी समय से बैठे हुए हैं, कुछ महीने और भी ये यहीं रहेंगे, कहीं नहीं जाने वाले। आगे बात करते हैं शनिदेव की। शनिदेव फोर्थ हाउस में बैठे हुए हैं, चतुर्थ भाव में, जहाँ पर ग्यारह नंबर लिखा है। ग्यारह नंबर का मतलब होता है कुंभ राशि। तो ये शनिदेव जो है कुंभ राशि के लॉर्ड हैं। तो ये अपने ही घर में बैठे हैं अपनी राशि में, चतुर्थ भाव में। लेकिन ये थोड़ा सा स्थिति इनकी सत्रह जून से थोड़ा वीक हुई है। वो इसलिए हुआ है कि ये उल्टी चाल चल रहे हैं, रेट्रोग्रेड कंडीशन में है, यानी कि जिसको हम वक्री अवस्था कहते हैं। तो उल्टी चाल इनका चलना, अभी ये तेरह डिग्री के आसपास है जब ये वक्री हालत में हुए थे, सत्रह जून को ये तेरह में थे, और ये वक्री होते होते उल्टी चाल चलते चलते कहीं छः डिग्री तक पहुंच जाएंगे। यानी चतुर्थ भाव का जो दृष्टिकोण दृष्टिकोण वन है उसमें आ जाएंगे दृष्टिकोण नंबर टू से। तो किस किस प्रकार के रिजल्ट्स शनि के मिलेंगे? शनि की स्थिति यही रहेगी, कोई बदलाव नहीं होगा इनकी स्थिति में। आगे बात करते हैं कि राहु और गुरु जहाँ पर आप देख रहे हैं एक नंबर लिखा है, वहाँ पर बैठे हैं राहु और गुरु अपना संबंध बना रहे हैं। और ये एक नंबर मेष राशि होती है, मंगल की राशि है और छठा भाव है। तो यहाँ पर गुरु जो है वो तो अपनी अच्छी मजबूत पोजीशन बना करके बैठे हुए हैं, मतलब मार्गी और उदय अवस्था में बैठे हैं, अपने मित्र के घर में भी बैठे हैं। लेकिन राहु का जो उनको साथ मिला है ये बहुत गलत बात हुआ है, क्योंकि हमारे ज्योतिष शास्त्र में राहु और गुरु जब एक साथ बैठते हैं, उनका संबंध बनता है किसी भी घर में बारह घरों में से, तो ये इसको बिल्कुल भी किसी भी हालत में अच्छा योग नहीं कहा जाता है। ये बहुत अशुभ योग कहा जाता है ज्योतिष में।
और इसका नाम ज्योतिष शास्त्र में दिया गया है चांडाल दोष। और जिस किसी जातक की कुंडली में भी ये बन जाता है राहु और ग्रह का संबंध किसी भी भाव में, किसी भी घर में, उस घर से संबंधित जातक को पूरे जीवन परेशानियों का और दुविधाओं का सामना करना पड़ जाता है इन दो ग्रहों के कारण। तो राहु क्योंकि पापी और महाक्रूर ग्रह हैं, तो ये गुरु से मिलने वाले कोई जो अच्छे रिजल्ट्स भी आपको मिलने होंगे, ये उन पर भी रोक लगा देंगे। राहु हैं, क्रूर हैं, पापी ग्रह हैं, तो ये उनको भी अच्छे रिजल्ट देने नहीं देंगे। लेकिन आपको चिंता नहीं करनी, परेशान नहीं होना, इसके उपाय भी हम आपको अंत में देने जा रहे हैं। बस वो उपाय करिए आसान से और देखिए आपको कितना लाभ मिलता है। आगे बात करेंगे कि भाई गुरु तो हमने बता ही दिया कि इसी पूरे महीने इसमें ही रहेंगे घर में छठे भाव में। राहु भी पिछले काफ़ी समय से यहाँ विराजमान है अपनी शत्रु राशि मेष में, और अभी आगे वाले आने वाले कुछ महीनों में भी ये यहीं बने रहेंगे। अब बात कर लेते हैं सूर्यदेव की। वो अष्टम भाव में बैठे हुए हैं, जहाँ पर तीन लिखा है। तीन का मतलब मिथुन राशि, मिथुन के लॉर्ड जो हैं बुध ग्रह हैं। तो बुध के घर में सूर्यदेव बैठे हुए हैं और ये जो यहाँ बैठे हैं समराशि है सूर्य की, लेकिन सत्रह जुलाई को ये अपना यहाँ से राशि का परिवर्तन करके निकल जाएंगे। और निकल करके कहाँ जाएंगे? नवम भाव में, नाइन्थ हाउस में, जहाँ पर चार नंबर लिखा है। ये अपनी मित्र राशि कर्क में प्रवेश करेंगे, क्योंकि चार नंबर की राशि कर्क राशि कहलाती है, चंद्रमा इसके स्वामी है। तो सूर्य अपने मित्र के घर में चले जाएंगे कर्क राशि में सत्रह जुलाई को, और फिर महीने के अंत तक वहाँ बने रहेंगे। अब बात करते हैं बुध ग्रह की। तो जहाँ पर आप बैठा देख रहे हैं शत्रु राशि में बुध को, कर, कर्क राशि में, तो बुध भी जो है यहाँ पर एक जुलाई से आठ जुलाई तक तो वो भी अपनी राशि में रहेंगे, मिथुन राशि में अष्टम भाव में। आठ जुलाई को वो मार्गी और अस्त अवस्था में यहाँ से अपना राशि परिवर्तन करके जाएंगे कर्क राशि में नवम भाव में, जहाँ पर इस समय उनको बैठा आप देख रहे हैं। यहाँ वो आठ जुलाई को आ रहे हैं और फिर ये तेरह जुलाई को पश्चिम में उदय हो जाएंगे। तो मतलब कहने का हुआ ये कि बुध की स्थिति जो है वो तेरह जुलाई से बेटर होगी, अच्छी स्थिति में आ जाएंगे बुध। लेकिन पच्चीस तारीख को ये फिर अपना राशि का परिवर्तन करेंगे बुध, और ये अपनी शत्रु राशि कर्क से निकल करके, नवम भाव से निकल करके ये दशम भाव में चले जाएंगे अपनी मित्र राशि सिंह में। वहां पर मंगल और शुक्र के साथ इनका संबंध बनेगा, वहां पर त्रिग्रही योग का निर्माण होगा। और माह के अंत तक बुध जो है पच्चीस जुलाई से इकतीस जुलाई जुलाई तक दशम भाव में सिंह राशि में बने रहेंगे। पांच नंबर जो है ये सिंह राशि कहलाती है, सूर्य की राशि, और दशम भाव है टेंथ हाउस। अब बात कर लेते हैं अंत में मंगल और शुक्र की। तो मंगल जो है अपनी मित्र के घर में है, मित्र राशि में है, मार्गी और उदयावस्था में है, पूरे महीने ऐसे ही रहेंगे। बड़ी अच्छी पोजीशन में बैठे हैं मंगल, बहुत अच्छी पोजीशन में है। और साथ में शुक्र भी हैं, तो शुक्र भी यहाँ पर सात जुलाई को आएंगे मंगल के पास सिंह राशि में, अपनी शत्रु राशि में। शत्रु राशि में ये पहुंचेंगे सात जुलाई को। कहाँ से आएंगे ये? अपनी शत्रु राशि कर्क से। एक जुलाई से सात जुलाई तक तो रहेंगे ये कर्क राशि नवम भाव में, और सात जुलाई को ये चले जाएंगे दशम भाव में मंगल मतलब के साथ शुक्र जो है। और फिर ये मार्गी और उदयावस्था में आएंगे ये यहाँ पर सात जुलाई को सिंह राशि में दशम भाव में मंगल के साथ। तेईस जुलाई को ये वक्री स्थिति में आ जाएंगे, उल्टी चाल चलना आरंभ कर देंगे शुक्र, और महीने के अंत तक ये बने रहेंगे इसी घर में, इसी राशि में। तो ये थी ग्रहों की स्थिति जिससे अभी हमने आपको कराया है अवगत। इन ग्रहों के ही आधार पर आपको जीवन में जुलाई 2023 में अपने भिन्न भिन्न क्षेत्रों में रिजल्ट्स मिलेंगे। अशुभ हैं या शुभ हैं इसकी तो पता लगेगा चर्चा के दौरान जब हम बात करेंगे। सबसे पहले अब हम बात करते हैं आपके करियर को लेके, पर प्रोफेशन को लेके। तो देखिए, प्रोफेशन के घर में मंगल और शुक्र बैठे हैं, साथ में मैंने जैसा कहा कि बुध भी आने वाले हैं, पच्चीस जुलाई को त्रिग्रही योग बनेगा यहाँ पर। तो आप के लिए एक तरीके से मैं यही कहूँगा कि जो भी कार्य आप करने वाले हैं निश्चित रूप से उसमें सफलता मिलेगी आपको, अपने कार्यों में सफल होंगे और अच्छे अचीवमेंट्स आपके रहेंगे। दूसरी बात यह भी है कि कुछ अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ भी आपके हाथ आ सकती हैं या फिर आपकी पदोन्नति हो सकती है। लेकिन एक बात का ध्यान रखिए कि अभी प्रॉपर्टी से संबंधित कोई भी डील अगर है तो अभी हाल फिलहाल उसको ना करें तो ज़्यादा अच्छा है। और वैसे सुख सुविधाओं की जो बात करें हम, उसका लाभ तो आप कम ही ले पाएंगे, लेकिन फिर भी सामान्य से मध्यम सुख सुविधाओं का लाभ आपको मिल जाएगा। और जहाँ तक भाग्य का प्रश्न है तो भाग्य का भी सहयोग आपको सामान्य तौर पे मिलता रहेगा। तो करियर में कोई मुझे विशेष प्रॉब्लम नज़र नहीं आती है। आपको कोई भी, आप जब जाएंगे अपने कार्य क्षेत्र में मौजूद रहेंगे, चाहे व्यापारी हैं या जो रोजगार में है, शुरू में तो ऐसा लगेगा आपको कि कोई अगर कोई आपको रेस्पॉन्सिबिलिटी मिल रही है या कोई प्रोजेक्ट दिया जा रहा है तो आप उसको देख करके एक बार को तो थोड़ा नर्वस होंगे। नर्वस इसलिए होंगे कि पता नहीं ये क्या बवाल आ गया, क्या भूत आ गया। लेकिन जब आप उसको करना शुरू करेंगे, आरंभ करेंगे ना कार्य को, तो वो इतना आसानी से और बहुत आसानी से आप पूरा कर लेंगे। और अपने एक जो भी आप उसका टाइम फ्रेम फिक्स करेंगे उसी टाइम, उसी अवधि में वो पूरा भी कर लेंगे।
कहने का भाव ये है कि आपको कोई भी बड़ी जिम्मेदारी मिलती है, कोई बड़ा प्रोजेक्ट मिलता है या कोई कार्य असाइन, कोई जॉब असाइन किया जाता है बड़ा, तो आपको परेशान नहीं होना है। ग्रहों का सपोर्ट इस इतना अच्छा मिल रहा है कि आप सारे काम कर लेंगे अपने। लेकिन एक बात से सावधान रहिए कि कुछ शत्रु वर्ग भी होगा, कुछ आपके विरोधी भी होंगे जो आपके कार्यों में टांग अड़ाने की कोशिश करेंगे या आपको चाहेंगे नहीं वो कि आप जो कार्य आपको ऊपर से सीनियर ऑफिसर्स के द्वारा दिया जा रहा है कि आप वो समय पर, क्योंकि अगर आपने वो पूरा कर दिया सक्सेसफुली तो, तो आप उनकी गुड बुक में आ जाएंगे और ऐसे विरोधी आपका चाहेंगे नहीं कि ऐसा हो। तो उनसे थोड़ा सावधान रहते हुए, उनसे बचाव करते हुए अपने कार्यों को करते रहिए, अच्छे परिणाम प्राप्त करेंगे अपने रोजगार में या व्यापार में। और आपका जो व्यापार है वो भी ग्रो करेगा, स्लो स्पीड से करेगा लेकिन करता रहेगा। नुकसान होने की कोई संभावना दूर तक भी नहीं है, चाहे एम्प्लॉयज़ हैं चाहे वो बिजनेसमैन है। अब बात कर लेते हैं इनकम की। इनकम कैसी रहेगी? देखिए, आपको बताना चाहते हैं कि इनकम जो है तेरह जुलाई के बाद से, एक जुलाई से तेरह जुलाई तक हम ये नहीं कह रहे कि इनकम बिल्कुल नहीं होगी, जो होगी वो थोड़ा सा सामान्य रूप से होगी। तेरह तारीख के बाद से लेकर महीने के अंत तक आपको अच्छी इनकम होने के भी चांसेस हैं। और जो आपके मित्रगण हैं उनका भी जो अच्छा सहयोग आपको मिलेगा वो भी तेरह जुलाई के बाद ही मिलेगा, या आपके बड़े भाई बहनों का आपको सपोर्ट जो है वो भी तेरह जुलाई के बाद। और दूसरी बात ये भी बताना चाहेंगे कि आपका 25 जुलाई से लेकर 31 जुलाई के बीच में आप कहीं दूर दराज की यात्रा कर सकते हैं, जा सकते हैं यात्रा पर, और ये यात्रा आपके कार्यों के सिलसिले में, ऑफिशियल वर्क के सिलसिले में आप जा सकते हैं और ये आपके लिए लाभकारी सिद्ध होगी दूर की यात्रा। अब बात करते हैं आपसे आपके प्रेम संबंधों को लेकर के। प्रेम संबंध जो है आपके प्रिय साथियों, जहाँ तक प्रेम संबंधों का प्रश्न है तो ये प्रेम संबंध जो है 25 जुलाई से, जी हाँ 25 जुलाई से और माह के अंत तक, पहले जो ये 24 दिन है, 1 जुलाई से 24 दिन, इसमें तो कुछ खास प्रोग्रेस होती दिखाई नहीं पड़ रही है आपके केस में, लव अफेयर्स में। लेकिन 25 जुलाई से और 31 जुलाई के बीच में हो सकता है आप अपने मित्र को लेकर के उन्हें कोई खुशखबरी दें या आपका मित्र आपको कोई खुशखबरी दे और आप उसको सेलिब्रेट करेंगे। उनके साथ कहीं डेट वगैरह पे भी जा सकते हैं। 25 जुलाई से 31 जुलाई का जो समय है, आप कहीं उनके साथ कहीं दूर एक तरीके से पिकनिक वगैरह पर भी जा सकते हैं। तो कुछ अच्छा एक एटमॉस्फेयर आपको मिलेगा 25 जुलाई से 31 जुलाई के बीच में।
अब बात करते हैं कि विवाह के योग है क्या। साथियों, बताना चाहेंगे कि विवाह का योग ये एक तरीके से विवाह जैसा ही हो जाएगा आपका, और अगर आप चाहेंगे तो थोड़ा बहुत अपोजिशन तो आपका होगा घर गृहस्थी की तरफ से, तो निश्चित रूप से वो तो पसंद नहीं करेंगे, लेकिन अगर आप अपनी जिद पर अ, अ, मतलब अड़े हुए हैं तो फिर कोई आपको रोक भी नहीं पाएगा। वैसे विवाह का कोई बहुत सॉलिड योग तो नहीं है, लेकिन है, उसका हमने आपको रिजल्ट बता दिया। अब बात करते हैं वैवाहिक संबंधों की। वैवाहिक संबंध कैसे रहेंगे? देखिए, वैवाहिक संबंध सामान्य ही रहेंगे, सामान्य से मध्य के बीच में, और वैवाहिक सुख जो है ये आपको सामान्य से मध्य के बीच में मिलता रहेगा पूरे महीने। अब बात कर लेते हैं पारिवारिक संबंधों की। तो देखिए, पारिवारिक संबंधों में थोड़ा एक तरीके से अगर मैं कहूँ, थोड़ा सा बुजुर्गों का भी आपको क्रोध का सामना करना पड़ सकता है। और दूसरी बात ये कि परिजनों के साथ आपको ये शो करना पड़ेगा कि भाई मैं आपका बहुत ध्यान रखता हूँ, बहुत ही केयरिंग पर्सन हूँ मैं, आपके प्रति, परिवार के प्रति मेरी जो रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं वो किस तरीके से फुलफिल करनी है, ये जिम्मेदारी मैं बहुत बेहतर तरीके से, कुछ इस तरीके का उनको एहसास कराना होगा आपको। जब तक आप इस तरीके का उनको मैसेज नहीं देंगे तब तक परिवार के सदस्य आपके ऊपर पूरा ट्रस्ट नहीं करेंगे। तो आपको उनका भरोसा जीतना है, और अगर आपने ऐसा सोचा है तो आप ज़रूर जीत भी लेंगे, आपको इसमें सफलता भी मिलेगी। ये रहेंगे आपके परिवार, पारिवारिक संबंध। अब बात करते हैं एजुकेशन की। प्रिय साथियों, बताना चाहेंगे कि कई बार ऐसा होता है कि कोई भी व्यक्ति हो, चाहे आप स्टूडेंट हैं या कोई और दूसरा व्यक्ति है, कि हम पूरे दिली ख्वाहिश हमारी होती है कि हम ये काम करें, पूरे एक्साइटमेंट के साथ कर रहे हैं, लेकिन कोई ना कोई बीच में ऐसी समस्या बन जाती है कि जो हमारा एक्साइटमेंट है या जो हमारी एनर्जी है वो एकदम नीचे आ जाती है और हम निराश हो जाते हैं, और हम इतने निराश हो जाते हैं कि नर्वस हो जाते हैं। तो यहाँ पर इस प्रकार की ही सिचुएशन बनने की कुछ ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि रिज़ल्ट्स आपको आपके मुताबिक मिलें, आपके अनुसार मिलें, तो फिर आपको करना ये है साथियों कि एक तो हम उपाय भी आपको देंगे। उपाय अगर आपने किए और अपने एफर्ट किए पढ़ाई में, तो आप आराम से अच्छे रिजल्ट्स निकाल के ले जाएंगे। संतान की बात करना चाहेंगे, देखिए संतान मेहनत से पीछे नहीं हटेगी, ये माता पिता को कहना चाहते हैं, लेकिन रिजल्ट्स आपको उसके अनुसार नहीं मिलेंगे जुलाई में। मेहनत आप पूरी करेंगे, आपकी इच्छा भी ये करेगी कि मैं पूरा परिश्रम करूं, मेहनत करूं, लेकिन मेहनत का भी फल आपको पूरा मिल जाए इस बात को लेकर के पूरा डाउट है, काफ़ी शंका है। लेकिन उपाय करने पड़ेंगे आपको, उपाय जो हम देंगे वो आप करते हैं तो आपकी गाड़ी चल पड़ेगी। स्वास्थ्य की बात कर लेते हैं। भाई देखिए, स्वास्थ्य का बहुत ध्यान रखना पड़ेगा और विशेष रूप से स्टोमक रिलेटेड प्रॉब्लम्स आपको बन सकती हैं, एब्डोमेन से रिलेटेड, तो वो आपको ध्यान रखना है। खान पीन का ध्यान रखिए, दिनचर्या अपनी प्रॉपर वे में लीजिए। स्ट्रीट फूड से बचाव आपको अपना करना है। स्ट्रीट फूड को टच नहीं ना करें। घर का खाना, सिंपल खाना खाएं, वो आपके लिए ज़्यादा बेहतर है। तो ये आपके स्वास्थ्य की स्थिति रहेगी। वैसे स्वास्थ्य आपका नरम गरम रहेगा पूरे महीने। अब हम आपको देने जा रहे हैं उपाय। अगर आपने वो उपाय किए या आप करते हैं तो निश्चित रूप से आपको उसका अच्छा परिणाम प्राप्त होगा। तो मेरे प्रिय साथियों, जो हमारे स्टूडेंट्स हैं उनको क्या करना है? स्टूडेंट्स को करना है कि आप माथे पे पीली हल्दी या पीला चंदन का टीका नियमित रूप से लगाएं, हो सके तो केसर का लगाएं, अपनी जिह्वा पर भी लगाएं, नाभि पे भी लगाएं केसर का टीका। और इसके अतिरिक्त आपको दूसरा उपाय ये करना है, अगर ये उपाय आप करते हैं तो बहुत आपके जो चीज़ें हैं वो नियंत्रण में रहेंगी, काफ़ी चीज़ें आपका नियंत्रण काफ़ी चीज़ों पर बना रहेगा। और वो उपाय ये है कि आप बुधवार से लेकर के सात दिनों तक काले कुत्ते को मीठी रोटी खिलाएं। काले कुत्ते को मीठी रोटी बुधवार से आरंभ करके सात दिनों तक खिलानी है। स्टूडेंट्स भी करें ये काम और दूसरे जातक भी करें। और नंबर तीन उपाय ये है कि आप हनुमान जी की पूजा जरूर करें, हनुमान चालीसा का पाठ करें। जिनके प्रॉपर्टी को लेकर के थोड़ा सा प्रॉब्लम चल रहा है, जो कि चलना है, अगर आप चाहते हैं कि वो चीज़ दूर हो तो हनुमान जी की पूजा अवश्य करें, उनके बगैर कुछ नहीं होगा। ये उपाय आप जरूर करें, आपको निश्चित रूप से लाभ होगा। तो मेरे प्रिय साथियों, ये था आप वृश्चिक लगन राशि के जो जातक हैं उनका जुलाई 2023 का मंथली राशिफल। आपको पसंद आया है तो इसको लाइक जरूर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। अधिक से अधिक मात्रा में इसको शेयर करें ताकि दूसरे लोग भी इसका लाभ ले सकें। और अगर आप ये चाहते हैं कि आने वाले दिनों में जो भी वीडियोस हमारे एस्ट्रोलॉजी के टॉपिक पर बनते हैं उन सभी की नोटिफिकेशन सर्वे सारे वीडियो समय रहते आप तक पहुंच जाएं, तो फिर बेल आइकन को ज़रूर पुश कीजिएगा।
तो मेरे प्रिय साथियों, ये चर्चा अब यहीं पर समाप्त करते हैं और इसके साथ ही अपनी वाणी को विराम देना चाहेंगे और अपने आप सभी जो प्रिय दर्शकगण हैं उनसे भी इजाज़त लेना चाहेंगे। तो इसी के साथ आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।